आपको पता है आलू ने एक बार भिंडी से I love you बोला तो भिंडी ने उसे मना कर दिया फिर आलू ने इतनी रड़की पटाई आलू में थी आलू ब्याज आलू गोवी आलू सिम्ला मिर्च आलू पाला इतनी रड़की पटाई और भिंडी आज भी अकेली है इक लेडी थी जिसके पास कोई जादा पैसे नहीं थे हस्बंड की देथ हो गई थी पैंशन के पैसों से जीवन बिता रही थी तब एक घटना घटी उसके घर के बाहर एक लड़का आया दरवाजा के खटखट आया वो देखती है वो 14-15 साल का एक लड़का जो सेल्समें था और अपनी प्रोड़क्ट्स बेचने के लिए आया था ये लेडी के पास उतने पैसे नहीं थे तो उसने कह दिया के देख बिटा मेरे पास इतने पैसे नहीं है मैं तुझे गलत उमीद नहीं दूँगी मैं तेरी चीजवस्त वे खरीद नहीं पाऊंगी पर दो मिनिट तुझे दे सकती हो जिसे तेरी भूख और प्यास दोनों मिट जाएगी बच्चा दूद का ग्लास पीता है थैंक्यू कहके चला जाता है इस घटना को और पंदरा साल बीते हैं अब तो ये लेडी बहुत बुजर्ग हो चुकी है और एक दिन उनको हाट अटेक आता है उसका लाखो का बिल बन चुका है इस लेडी के पैरो तले से जमीन निकल जाती है वो रोने लगती है कि हे भगवान मुझे क्यों बचाया अब मैं ये बिल कहां से पे करूंगे मैं ये पैसा कैसे दोंगे और दो तीन दिन वहाँ पे वो इतनी उदासी के साथ बिताती है व वो भारी-भारी कदमों से चलते हुए रिसेप्शन के काउंटर पे पहुँचती है सोचती है मैं किसे क्या बात करूंगी वो कहती है मेरा बिल दिखाईए वो बिल देते हैं एड अप्रॉक्सिमेटली पांच लाख रुपे का उसका बिल आया है वो बिल देखती है पर उन का जिसको उन्होंने एक दूद का ग्लास दिया दोस्तों आज वो बड़ा होके डॉक्टर बन चुका है और उसी की हॉस्पिटल में ये लेडी आती है और वो देखता है कि ओ माई गॉड ये तो वही लेडी जब मैं कुछ नहीं था और उन्होंने मुझे दूद का ग्लास आज ये रिंड चुकाने का मौका मिला है क्यों ना मैं अपना रिंड चुकाओं क्यों ना इनका बिल मैं ही भड़ा है इसलिए तो कहते हैं कि जब आप अच्छे काम करते हैं दुनिया गोल है जो अच्छे काम भेजे हैं सब लोट के वापस आते ही पर अच्छी बात क्या ह ये कुद्रत इपनी महरबान है हम पे कि जब हम को छोड़ते हैं उससे कई गुना बढ़के ये लाइप में वाकसाते हैं हम हमेशा पूरी जिन्दिगे लगे रहते हैं दुनिया को इंप्रेस करने में अगर सही में इंप्रेस करना है न तो उस उपर वाले को कीजे आपका इंटेंशन कितना भी सही क्यों न हो ये दुनिया सिर्फ आपका प्रेजन्टेशन देखती है और आपका ये प्रेजन्टेशन कितना भी अच्छा क्यों न हो ये उपर वाला तो सिर्फ आपका intention ही देखता है तो ये सदभावना की शुरुआत आज से ही की जाए मैं तो कहती हूँ दुनिया में खुशियां फैलाई जाए क्योंकि अगर आप औरों के जीवन में खुशियां फैलाना भी शुरू करोगे तो वही खुशिया मल्टीप्लाई होके आपके जीवन में वापस आएगी भगवत कीता में बहुत ही सुन्दर कहा गया है कि इस दुनिया में कोई भी इंसान अगर दुखी है तो तुम लंबे समय तक खुश नहीं रह सकते अगर औरों को खुशियां बाटोगे तो तुम्हारे जीवन में खुशिया अपने आप आएगी और मैं तो कहती हूँ आज के इस दुनिया में किसी के चेहरे पे समाइल ले आना वो भी एक बहुत बड़ा आध्यात में काम है कहते हैं एक उदास चेहरे पे एक प्यारे सी मुस्कुरा हटा जाए और अगर उसकी वज़ा तुम हो तो समझ लेना इस दुनिया का सबसे धनवान इंसान